इस वेपन को ध्यान से देखिए, इसका नाम है आयरन बीम। ये इजराइल का एक बहुत ही पावरफुल वेपन है जिसके माध्यम से इजराइल की जो मिलिट्री है वो सामने से आने वाला कोई भी रॉकेट हो उसको डिस्ट्रॉय कर सकती है। एंड जो इसमें खर्चा आता है डिस्ट्रॉय करने का वो केवल साढ़े तीन डॉलर का आता है। मतलब कि सामने से आने वाला रॉकेट जो कि शायद लाखों का होगा उसको डिस्ट्रॉय करने के लिए केवल तीन सौ साढ़े तीन सौ रुपये के आसपास का खर्चा इजराइल की मिलिट्री को आता है। इसके पहले इजराइल जो इस्तेमाल किया करता था उसका नाम था आयरन डोम, जिसमें कि सामने से आने वाले रॉकेट को इजराइल अपने ही रॉकेट से डिस्ट्रॉय करने का प्रयास करता था, लेकिन उसमें जो इजराइल को खर्चा आता था that was fifty thousand dollars पर रॉकेट। तो यहाँ पर खर्चा बहुत ही ज़्यादा आ रहा था। सो क्लियरली जो ये लेज़र वेपन्स हैं इनका कॉस्ट तो काफ़ी कम है, लेकिन द बेस्ट पार्ट इज़ कि लेज़र वेपन्स की जो किल एफिशिएंसी होती है वो भी बहुत ज़्यादा हाई होती है। दोस्तों इसी तरह के लेज़र वेपन्स पर इंडिया भी काफ़ी लंबे टाइम से काम कर रहा था और अब फाइनली हमारा जो डीआरडीओ है वो अपने इस Laser Weapon को टेस्ट करने जा रहा है। आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे, खबर आज से कुछ दिन पहले की है। हमारा जो Laser Weapon है जिसका नाम है दुर्गा टू, अब डीआरडीओ उसको टेस्ट करने जा रहा है और इस Laser Weapon के माध्यम से सामने से आने वाली बैलिस्टिक मिसाइलों को इंडिया भी डिस्ट्रॉय कर पाएगा। बात करेंगे कि आखिरकार ये लेज़र वेपन्स क्या होते हैं, इनकी क्या-क्या खूबियां होती हैं, क्या-क्या फ़ायदे होते हैं एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली क्या Laser Weapon के आने के बाद क्या हमें जो रशिया के द्वारा हमें S-400 system को सप्लाई किया जा रहा है, क्या उसकी ज़रूरत हमें पड़ेगी या फिर नहीं पड़ेगी, उसको भी समझने का प्रयास किया जाएगा। आइए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं, हमारे लेक्चर्स के अपडेट्स को प्राप्त करना चाहते हैं, तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल्स के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहूँगा कि Unacademy के ऑफलाइन सेंटर्स दोस्तों अब नई, नई दिल्ली के करोलबाग में, नई दिल्ली के मुखर्जी नगर में और साथ में उत्तर प्रदेश में प्रयागराज के सिविल लाइंस में भी अब आ चुके हैं, जहां पर आपको 2025 एवं 2026 के जो अलग-अलग फाउंडेशन प्रोग्राम्स हैं वो अवेलेबल करवाए गए हैं। इतना ही नहीं, आपको जो यूपी वाला सेंटर है वहां पर यूपी पीसीएस के भी जीएस बैचेज अवेलेबल करवाए गए हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं इनमें से किसी भी बैच में एनरोल करने के लिए तो आप लोग केवल सेंटर को विजिट कीजिए और अपनी एनरोलमेंट वहां पे जाकर के करवा सकते हैं। अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक बिटली लिंक है जहां पर जाकर के आपको क्लिक करना है, अपनी डाउट भरनी है, मेरा ये वाला कोड भरिए, हमारी टीम आपको रीच आउट करेगी और जो भी आपकी डाउट्स हैं उनको इमीडिएटली क्लियर करवा दिया जाएगा। ऑल राइट, तो देखिए दुनिया भर में कई सारी कंट्रीज हैं जो कि इस particular type of laser weapons पे काम कर रही थी। यूएसए और चाइना ऐसी कंट्रीज हैं जो कि ऑलरेडी अपने लेज़र वेपन्स को बना भी चुकी हैं, तैयार भी कर चुकी हैं। इसराइल का मैंने आपको ऑलरेडी बता ही दिया, लेकिन और भी कंट्रीज हैं, टर्की हुआ, ईरान हुआ, यहाँ तक कि पाकिस्तान भी हुआ जो कि बताया जाता है कि इस तरह के Laser Weapon सिस्टम्स को बनाने का प्रयास कर रही हैं। सिमिलरली इंडिया ने भी ये कोशिश काफ़ी साल पहले शुरू कर दी थी। बताया जाता है कि लगभग पिछले दो दशकों से हमारी इस चीज़ को बनाने की कोशिश चल रही थी और अब फाइनली हमने एक ऐसा प्रोटोटाइप तैयार कर लिया है Laser Weapon का, जिसको कि अब हम लोग टेस्ट करने जा रहे हैं। इस Laser Weapon का जो नाम दिया गया है दैट इज दुर्गा 2। ये दुर्गा बाय द वे एक एक्रोनिम है जिसकी फुल फॉर्म आपके सामने लिखी हुई है, directionally unrestricted ray gun array. ये हमारे Laser Weapon का टेक्निकल नेम है जो कि डीआरडीओ के द्वारा दिया गया है। खैर, before we talk about Durga 2, हमें समझना होगा कि आखिरकार ये लेज़र वेपन्स होते क्या हैं। लेज़र वेपन्स एक बहुत ही लेमैन टर्म है। असल में इसका जो टेक्निकल टर्म होता है इसको कहा जाता है डायरेक्टेड एनर्जी वेपन, DEWs इसको कहा जाता है। और इसका बेसिक जो फ़ायदा है वो ये है कि इसमें आप कोई वेपन का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं सामने वाले वेपन को डिस्ट्रॉय करने के लिए। आप इसमें लेज़र का या फिर माइक्रोवेव का या फिर पार्टिकल बीम्स का इस्तेमाल कर रहे हैं सामने से आने वाले वेपन को डिस्ट्रॉय करने के लिए। अब इसमें देखिए ये क्या-क्या कर सकता है। अगर सही से डेवलप और सही से डिप्लॉय कर दिया जाए तो देखिए सामने से आने वाला कोई ड्रोन है उसको आपका लेज़र डिस्ट्रॉय कर सकता है, सामने से आने वाला कोई बैलिस्टिक मिसाइल है उसको आपका लेज़र जाकर के डिस्ट्रॉय कर सकता है। इतना ही नहीं, ये तो वो वाले हथियार हुए जो कि आपके ऑलरेडी स्काई में पहुंच चुके हैं। मान लीजिए अभी आपका कोई मिसाइल है जो कि कहीं से स्टार्ट ही नहीं हुआ है, वो अभी लॉन्च होने वाला है, तो ओरिजिनेटिंग लोकेशन पर जाकर के भी आपका लेज़र उसको डिस्ट्रॉय कर सकता है। इतना ही नहीं, सामने से आने वाली मिसाइलों का जो पाथ है उसको भी ये चेंज कर सकता है और सामने से आने वाले जो लड़ाकू विमान होते हैं, फाइटर एयरक्राफ्ट्स होते हैं, उनको भी डिस्ट्रॉय करने की क्षमता ये लेज़र वेपन्स रखते हैं। इसीलिए इनको गेम चेंजर कहा जाता है, बिकॉज ये एक ऐसा हथियार है जो कि ऑलमोस्ट हर तरह के वेपन को यहाँ पे कंट्रोल कर सकता है। And the best part is कि यहाँ पर आपको 100% की किल प्रोबेबिलिटी देखने को मिलती है। सो मान लीजिए सामने से कोई मिसाइल आ रही है, आपने अपने लेज़र को टारगेट करना है और जैसे जैसे जहां जहां मिसाइल जा रही है आपका लेज़र उसको टारगेट करते करते उसको डिस्ट्रॉय करके ही छोड़ेगा। मतलब कि ये फूल प्रूफ है और इसमें आपको किसी प्रकार की यहाँ पे फेल होने की पॉसिबिलिटी देखने को मिलती ही नहीं है। टॉकिंग अबाउट दुर्गा 2, हम दुर्गा 2 में भी ऑलमोस्ट सिमिलर तरीके की ही प्लानिंग कर रहे थे और दुर्गा 2 को इनफैक्ट भारत ने जो प्लानिंग करी है, वी आर सेइंग कि हम उसको लैंड, सी और एयर बेस्ड प्लेटफॉर्म्स सभी में इंटीग्रेट करने की बात कर रहे हैं। मतलब कि धरती पर से तो हम उसको लॉन्च कर ही पाएंगे, इवन समुद्र में जो हमारे जहाज़ हैं वहाँ पर से भी हम उनको लॉन्च कर पाएंगे, और इवन जो हमारे फाइटर एयरक्राफ्ट्स हैं वहाँ से भी हम उनको लॉन्च कर पाएंगे, जिससे कि हम हर तरह के प्लेटफॉर्म्स का इस्तेमाल करते हुए अल्टीमेटली लेज़र वेपन्स को डिप्लॉय कर पाएंगे। इसका दूसरा फ़ायदा भारत के लिए क्या होगा कि हमारे पास जो सबसे बड़ा थ्रेट है वो चाइना और पाकिस्तान की बैलिस्टिक मिसाइल्स का है हमारे नॉर्थ वेस्टर्न, नॉर्दर्न और ईस्टर्न बॉर्डर पे, और वहाँ पर उन मिसाइलों को काउंटर करने के लिए सबसे खतरनाक हथियार अगर भारत के पास हो सकता है that is the laser weapons only. Also इसका एक और फ़ायदा भारत को क्या हो सकता है कि देखिए रिसेंटली हमने रशिया के साथ एक बहुत ही मल्टी बिलियन डॉलर डील को साइन किया था, जिसमें कि हम लोग रशिया से S-400 वाला एंटी Missile System खरीद रहे हैं। ये एंटी Missile System जो है ये एग्जैक्टली वैसे ही काम करता है जैसे इसराइल का आयरन डोम काम करता है। सामने से आने वाली कोई मिसाइल होती है उसको काउंटर करने के लिए यहाँ से मिसाइल को फायर किया जाता है और ये जाकर के उस मिसाइल को डिस्ट्रॉय करने की कोशिश करती है। लेकिन अगर हमारे पास Laser Weapon आ जाएगा तो उस केस में हम लोगों को इस तरह के सिस्टम्स की आवश्यकता होगी ही नहीं, because यहाँ पर क्या प्रॉब्लम आती है, एक तो इनकी किल एफिशिएंसी 100% नहीं है। सेकेंडली यहाँ पर वही प्रॉब्लम आती है कि यहाँ से जो निकालने वाली मिसाइलें हैं, यहाँ से जो निकलने वाली मिसाइलें हैं, इसमें खर्चा बहुत आता है। हर एक मिसाइल को यहाँ पे लॉन्च करने के लिए और उसके बाद उसको डिप्लॉय करने में जो एक्सपेंस आता है वो ही अपने आप में बहुत ज़्यादा है। इसीलिए कहा जाता है कि अगर एक बार भारत ने अपने Laser Weapon को प्रॉपरली ऑपरेशनलाइज कर लिया, प्रॉपरली डिप्लॉय कर लिया, उसके बाद हमें रशिया से आने वाले S-400 Missile System की आवश्यकता पड़ेगी ही नहीं। अगर बात करें हमारे Durga 2 वेपन की एनर्जी कितनी है, तो अभी क्योंकि हम लोगों ने केवल इसका प्रोटोटाइप रेडी किया है तो इसकी जो एनर्जी है वो काफ़ी कम है। इट इज़ ओनली 25 किलोवाट की Laser Weapon है जो कि हम लोग बना रहे हैं, और केवल 5 किलोमीटर तक की ही से आने वाली जो कोई भी, अ, मिसाइल है या एयरक्राफ्ट है उसको हम लोग टारगेट कर सकते हैं। लेकिन डीआरडीओ ने ऐसा बोला है कि हम लोग इसमें कोशिश कर रहे हैं कि 100 किलोमीटर या उससे दूर तक की जो टारगेट्स हैं उनको भी हम लोग यहाँ पर, अ, अ, टारगेट कर सकें, तभी जाकर के इसकी एफिशिएंसी हमें, अ, ज़्यादा बेहतर देखने को मिल सकती है। बट जो भी हो, लेज़र वेपन्स ही हैं जो कि वॉरफेयर का फ्यूचर हैं, बिकॉज कई सारे देश हैं जो कि लेज़र वेपन्स पे ऑलरेडी काम कर रहे हैं। इसमें यूएसए आपको बता दें एक ऑलरेडी है जिसने कि अपना Laser Weapon रेडी किया हुआ है। जानी मानी कंपनी अमेरिका की जिसका नाम है लॉकहीड मार्टिन, उनके द्वारा दोस्तों 300 किलोवाट का लेज़र है जो कि ऑलरेडी इन यूज़ है, जिसको कि बाय द वे वो लोग 500 किलोवाट तक भी अपस्केल करने की बात कर रहे हैं, बिकॉज लॉकहीड मार्टिन भी इस चीज़ को अच्छे से समझता है कि लेज़र वेपन्स को बनाना तो कॉस्टली है, टाइम कंज्यूमिंग है, लेकिन एक बार जब ये बन जाते हैं तो उसके बाद जो डिप्लॉय करने में खर्चा आता है वो बहुत ही कम आता है। इसीलिए अमेरिका हुआ, इजराइल हुआ, अलग-अलग देश हैं जो कि इस तरह के वेपन्स पर काम कर ही रहे हैं। ये बाय the way जो फोटो आपको मैंने पहले भी दिखाई थी, ये अमेरिका का ही वेपन है जिसका नाम है हेलियोस, और इसकी जो एनर्जी है ये 60 किलोवाट से भी ज़्यादा है, और ये सामने से आने वाले किसी भी ड्रोन को, किसी भी एयरक्राफ्ट को जो कि इतना नज़दीक आ जाता है, मान लीजिए किसी मिसाइल को डायरेक्टली एक लेज़र के माध्यम से ही डिस्ट्रॉय कर सकता है। और क्योंकि ये इतने कॉस्ट इफेक्टिव हैं, इसीलिए दुनिया भर की जो कंट्रीज़ हैं वो इस पर लगातार काम करने में लगी हुई हैं। खैर, it's a good thing finally कि इंडिया ने भी अब लेज़र वेपन्स को सीरियसली लेना शुरू कर दिया है, हमें फंडिंग मिल गई है और जल्द ही हमें इसकी टेस्टिंग भी देखने को मिलने वाली है। आप लोग इस चीज़, पूरी चीज़ को लेकर क्या सोचते हैं डेफिनेटली बताएं हमें कमेंट सेक्शन में। जाने से पहले दोस्तों बताना चाहूँगा कि Unacademy के ऑफलाइन सेंटर्स में आपको free demo classes, one on one mentorship, magazine, library, wifi access जैसी सभी चीज़ें अवेलेबल होती हैं। अगर आपको इनमें से किसी भी चीज़ को लेकर कोई भी डाउट है तो फिर से बोलना चाहूँगा, नीचे दिए गए लिंक पे जाकर क्लिक कीजिए, अपनी डाउट भरिए, हमारी टीम डेफिनेटली आपको रीच आउट करेगी। Thank you so much for listening, stay tuned and stay safe.